परम सतकार्योंग सासंगे जी, रसन पवीतर करिये ट्या की तानसीर साथ गुरु जग जी सिंग जी सासंगे झी, आज़ दी जड़ी साक्की है, एक गुरू अमर दास जी दे वेले दी है, ते ए साक्की पाई लांग जी दी है साखी हैं इस व्यक्ति दी बाल्य का आल वल्लो इक लात पोलियों द्वारा क्षती ग्रस्त सी जिस कारणों लंगडा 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 के चलदा सी अती उसनु विसाखी दा सहारा लेना पेंदा सी ए सेवा उकई साल्ला वल्लो गुरु जी दा अपगत होंदे नात्ते करदा चलदा आर्या सी रस्तेवी चोसनु स्थानिये चौदरी अक्सर मिल जान्दा सी जदो चौदरी पाई लांग जीनु वेगदा सी ता उस्तो हंसी ठी ठोली करदा अते कहन्दा कि तु नित एन्ने दूर दैं टोन्दा कारज गरदा है अते लंगडा होंदे नात्ते कष्ट पोगद कि तु अड़ा गुरू तु अड़े लात ठीक नहीं कार सकदा पाई जी उस दा अव्यांग सुन के सुन दे अते शांत बढ़े रहन दे पर ओ कदे कदे जवाब देन लेई बाद्य भी करदा ए सुत्ते पाई लांग जी केवल एही जवाब देन दे कि मैता निश्काम सेव करदा हां मैंनू अपने लेई गुरू जी वलो कुझ नहीं जाएदा है किन्तु चौदरी कहनदा ओ था ठीक है फिर सेवा करना तैनू की मुनाफ़ा होया जवाब विच पाई जी कहनदे मैं ते सेवा प्रेम वास करदा हां इस विच मुनाफ़ा नुकसान नहीं वेख्या जानदा चौदरी एनना उत्रावलो स्टूश नहीं हुनदा अथे फेर कहनदा सानू तो आड़े उत्ते बहब तरस आउंदा है कि तो आडे गुरू नुू तो आड़े उत्ते तरसी नहीं आउंदा जवाव इच पाई जी कहनदे गुरू जी समराथ हां अथे पीता ओ आपने बच्चियां दियां जिरूरता जान दे हन। जिरूरता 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 जान दे हन। पाई जी ने बहुँ नरम पावल्लों चोदरी नुँ बेंती किती कि मेंनु जान देो परंतु चोदरी कित्थे मननण वाला सी बस ओननु पाई लांग जी दा परिहास करन दा जनून सी ओ केंदा आप कि तेनु साला मती थो ओ गय हन सेवा करदे करदे अजे ही सेवार की मुनावा जी देना थोड़ा जया शरीर्दा कष्ट भी नहीं हटदा पर पाई लांग जी शांत चीत अडोल केवल नमरीता नमरता पूर्वक प्रातना कर दे रहे कि चोदरी जी मेंनु जान देो अखीर्वी चोदरी ने आपना मान बदल के वसाखी परत्या दित्ती पर ताद तक बहुत देर हो चुकी सी ज़ो पाई लांग जी धाही लाके गुरु जी दे कोल पुझे ता अनना ने देर वलो औधा कारण पूछिया ज्वा वेच पाई लांग जी ने किया तुसी सरवग्य हो अत मैं की तो अनूदसा गुरु जी ने अननू संतम ना दिती अत क्या की करतार पलिगरेगा तुसी लहौर चले जाओ, उत्थे सूफी संथ शाह हुसैन जी हन, उननु कहो कि मैंनु अमर्दास जी ने तौडे कोल पेज़ा है, अते बेंती करना कि तुसी मेरी लात ठीक कर देओ, पाइलांग जी ने आग्या पाके अजेहाई किता, बैल गड़ी दियात्रा करकि उन शाह हुसैन जी दे दरबार वी चरदास किती, तुसी मेरी लात ठीक कार देओ, शाह हुसैन जी ने सारी गालबात त्यान वलो सुनी, अते क्या गुरु अमर्दास जी पूरण पूरखन, तु ओनना दा दारचाड के एत्ते की लेनाया है, तुसी तुरंत बर्त जाओ, अते उते योना दे कोल, फिर मेरे वलो प्रातना करना कि मैता एक अधना जया सेव खा, मेरे कोल अजे ही समरत था, किते जो ए चमतकार वखा सका, पर पाईलांग जी नहीं मनने, ओ कहन लगे मेनू गुरु जी ने तु अडे कोल पेज़ जा है, ओन्ज में तु अडे कोल कदे भी आण वाला नहीं सी, इस उते दो नावलो दवा पैन लगा, पीर जी कहन दे तु सी वापस जाओ, क्योंकि गुरु जी समरत थान, पाईलांग जी कहन दे उनने तु अडे कोल पेज़ जा है, अता किहा सुनी हो गई, अखीर वीच आवेश वीच आके एक लाठ लेके, पीर जी पाईलांग नू मार पजान दोड़ पै, अते कैल लगे जानना हैं की नहीं, उने तु अडे लाठ ठीक कार दे ना, मार दे डारवलो पैपित, पाईलांग जी आपनी वसाखी ओथे इचाड़ के, पाज खड़े होई, वेकदा की है कि उस दी लाठ ठीक हो गई है, उन उसनुव साखी दी लोड़ी नहीं है, ओ खुशी खुशी मानी मान गुरुजी दा तनवाद गरदा होया, वापस परदाया, जदोस पिंड वीच चौधरी ने पाईलांग जीनू बिल्कुल ठीक पाया, तो आपनी मुर्गता उत्ते पच्तावा गर लंगा, गुरुजी द साध्गुरु जगजी सेंग जी, साध्डी अना दी चहना थी, अनीक आवार डंडौत बंदना है,